बच्चों, झंडा फहराने का अधिकार भी एक मौलिक अधिकार है और यह भी हमारे संविधान के आर्टिकल नंबर 19 ए में लिखित है और इसी के तहत आज़ादी के पचहत्तरवें वर्षगांठ, जिसे आज़ादी का अमृत महोत्सव कहा गया, उसके तहत घर घर झंडा फहराया गया। तो बच्चों, हमारा आर्टिकल 19 खत्म हो चुका है। अब हम अगले आर्टिकल पे आते हैं, आर्टिकल 20। आर्टिकल 20 क्या कहता है? आर्टिकल 20 कहता है, अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण प्रदान करता है और यह भी तीन प्रकार का होता है। चलिए देखते हैं बच्चों कौन-कौन सा। पहला, किसी भी व्यक्ति को एक अपराध के लिए सिर्फ एक बार ही सजा मिलेगी। एक व्यक्ति ने कोई एक अपराध किया है तो उसे सिर्फ एक ही सजा मिलेगी। उस एक ही अपराध के लिए वह दो, तीन, चार प्रकार का सजा नहीं भुगत सकता और अगर ऐसा कुछ होता है तो यह भी एक दंडनीय अपराध है। और इसी में जो दूसरा है वह क्या कहता है कि अपराध करने के समय जो कानून है उसी के तहत सजा मिलेगी, ना कि पहले और बाद में बनने वाले कानून के तहत। अपराध करते समय जो कानून बना था उसी के तहत सजा मिलेगी। मान लीजिए कोई एक व्यक्ति है, उसने पाँच साल पहले कोई अपराध किया और पाँच साल पहले किए गए उस अपराध की सज़ा तीन महीने थी, लेकिन चूँकि न्यायालयीन प्रकरण में आ, टाइम लग जाता है, साल, दो साल, दस साल बाद भी आ, सुनवाई के बाद फैसला आता है, तो जो उसका जो फैसला है वह पाँच साल पहले वर्णित सज़ा के अनुसार होगा, ना कि अब के अनुसार। तीन महीने की सज़ा थी पाँच साल पहले, तो अब अब फैसले के बाद भी वह तीन महीने की ही सज़ा भुगतेगा। और इन केस अभी उसी अपराध की सज़ा छः महीने है तो वह छः महीने नहीं बल्कि तीन महीने ही भुगतेगा। फिर इसके बाद जो है तीसरा, वह क्या कहता है कि किसी भी व्यक्ति को स्वयं के विरुद्ध न्यायालय में गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा। तो बच्चों, पहले पुलिस मारपीट करके अपराधी से अपराध कबूल करवा लेती थी, लेकिन इसके कारण कई बार जो निर्दोष व्यक्ति थे उनको भी सज़ा भुगतना पड़ता था। तो इस कारण हमारे न्यायालय द्वारा यह प्रावधान किया गया कि किसी भी व्यक्ति से बलपूर्वक अपराध को कबूल नहीं करवाया जाएगा। तो हमारा जो आर्टिकल 20 था इन्हीं तीन बातों पर फोकस करता है कि किसी भी व्यक्ति को अपराध के लिए एक बार ही सज़ा मिलेगी। दूसरा वह कहता है कि जो अपराध करने के समय जो कानून उस समय लिखा हुआ था उसी के तहत सज़ा मिलेगी, ना कि उसके पहले या बाद के। और तीसरा क्या कहता है कि किसी भी व्यक्ति को स्वयं के विरुद्ध न्यायालय में गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। चलिए अब इसके बाद हम आर्टिकल 21 की ओर चलते हैं।
जो आर्टिकल 21 है वह राइट टू लाइफ क्या कहता है? प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण का जो अधिकार है वह कहता है कि किसी भी व्यक्ति को विधि के द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अतिरिक्त उसके जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अधिकार से वंचित नहीं किया जा सकता, विधि के द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अलावा। तो यहाँ बच्चों समझने वाली बात यह है कि आ, कुछ नियम बने हुए हैं। जैसे कोई व्यक्ति कोई अपराध करता है, कोई जघन्य अपराध करता है जो समाज के लिए सही नहीं है, तो उस कंडीशन में ही उसे फांसी या फिर अन्य कोई मौत की सज़ा सुनाई जा सकती है। इसके अलावा कदापि उसका जीवन छीनने का हक किसी भी सरकार या किसी भी अन्य व्यक्ति के पास नहीं है। तो इसके अंतर्गत जीने के अधिकार के अंतर्गत कुछ तत्व शामिल हैं। चलिए एक एक कर देखते हैं। पहला जो है जीने का अधिकार। तो बच्चों जीने के अधिकार है लेकिन मरने का अधिकार नहीं है। अगर कोई व्यक्ति सुसाइड करता है और वो मर जाता है तब तो वो तो ठीक है, लेकिन अगर वह बच जाता है तो वह एक अपराध की श्रेणी में आएगा। पुलिस उसे उठाकर ले जा सकती है और उसे जेल में बंद कर सकती है, उसके खिलाफ मुकदमा भी दायर किया जा सकता है, मुकदमा चल सकता है। तो जीने का अधिकार है लेकिन मरने का अधिकार किसी के पास नहीं है, यहाँ तक कि हमें स्वयं के पास भी नहीं है, हम सुसाइड भी नहीं कर सकते, ऐसा हमारा संविधान कहता है। फिर इसके अंतर्गत जो दूसरा अधिकार है वह है एकांत में रहने का अधिकार। कोई भी व्यक्ति जहाँ रहना चाहे, एकांत में रहना चाहे तो एकांत में रह सकता है और समुदाय के बीच रहना चाहे तो वह समुदाय के बीच भी रह सकता है। इसी में जो तीसरा तत्व है वह कहता है निजता का अधिकार। यह अपने पर्सनल लाइफ से रिलेटेड है। हम निजी तौर पे जिस तरीके से रहना चाहे रह सकते हैं, यह एक व्यक्तिगत अधिकार है। इस इस निजता के अधिकार को हमारे परिवार परिवार भी नहीं छीन सकता, हस्बैंड वाइफ के बीच भी अगर वो निज निजी तौर पे रहना चाहते हैं तो वो भी मान्य होगा। फिर अगला है गरिमापूर्ण जीवन जीने का अधिकार। बच्चों, प्रत्येक मनुष्य, प्रत्येक व्यक्ति को समाज में प्रतिष्ठा के साथ गरिमापूर्ण जीवन जीने का अधिकार प्रदान करता है आर्टिकल 21। इसी में अगला तत्व है विदेश भ्रमण का अधिकार। यह प्रश्न पूछता है कि विदेश भ्रमण किस अधिकार के तहत प्रदान किया गया है, तो यह भी बच्चों आर्टिकल 21 में सम्मिलित है। हम अपने देश में भी रह सकते हैं और देश में कहीं पर भी घूमने का अधिकार हमें तो पहले ही प्रदान था, किंतु आर्टिकल 21 के अनुसार हम विदेश भ्रमण भी कर सकते हैं। फिर इसके बाद जो अगला आर्टिकल 21 का तत्व है वह है स्वच्छ वातावरण में रहने का अधिकार।
स्वच्छ वातावरण में रहना हमारा मौलिक अधिकार है। मैंने जब इस पाठ को, पाठ की शुरुआत की थी तभी मैंने शुद्ध वायु और शुद्ध जल के अधिकार की बात की थी बच्चों। तो यह हमारा एक मौलिक अधिकार है, क्योंकि जीवित रहने के लिए हमें शुद्ध जल, शुद्ध वायु, शुद्ध पर्यावरण, शुद्ध वातावरण की आवश्यकता है। इसीलिए आबादी वाले स्थानों पर कारखानों इत्यादि पर रोक लगाई जाती है, क्योंकि वो बहुत प्रदूषण फैलाते हैं। फिर हमारा अगला तत्व है शिक्षा का अधिकार, बहुत इम्पोर्टेंट और परीक्षा की दृष्टि से आईएमपी है यह। जो शिक्षा का अधिकार है वह सर्वोच्च न्यायालय द्वारा अनुच्छेद 21 का के तहत शामिल किया गया है। यह जो शिक्षा का अधिकार है वह छियासीवें संविधान संशोधन सन 2002 में, ये क्वेश्चन आता है बच्चों, किस संविधान संशोधन में शिक्षा का अधिकार लाया गया? तो 86वें मीन्स छियासीवें संविधान संशोधन में शामिल किया गया। और किस अनुच्छेद में शामिल है यह? तो यह आर्टिकल 21 का में शामिल है। इसके तहत इसे मूल अधिकार बनाया गया है और इसमें लिखा है कि जो राज्य के 6 से 14 वर्ष के आयु वाले सभी बालकों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा देने के लिए विधि द्वारा उपबंध किया जाएगा। अर्थात कानून यह प्रबंध करेगी कि राज्य में उपस्थित 6 से 14 वर्ष के सभी बच्चों को निःशुल्क शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार है। और यदि कोई पेरेंट्स अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल में नहीं पढ़ा सकता तो भी यह सरकार की जिम्मेदारी है कि वह बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था करे। ठीक है बच्चों, तो शिक्षा का अधिकार समझ आ गया। अब हम इसके अगले तत्व पर चलते हैं। अगला कहता है शिक्षा के साथ-साथ व्यक्ति को स्वास्थ्य का भी अधिकार है। मीन्स वह स्वस्थ रहने के लिए, व्यक्ति के स्वास्थ्य के लिए आ, सरकार व्यवस्था करेगी। हम आजकल जो आयुष्मान कार्ड और विभिन्न प्रकार के जो कार्ड वगैरह प्रयोग करते हैं, यह सब इसी अधिकार के तहत सरकार हमारे हमारे लिए व्यवस्था कर रही है। फिर जो नौवां अधिकार है, अकेले कारावास में बंद होने के विरुद्ध अधिकार। बच्चों, पहले के ज़माने में अंग्रेज क्या करते थे, यदि कोई राजद्रोह करे या अंग्रेज़ों के खिलाफ कोई कार्यवाही में लिप्त हो तो अंग्रेज उसे पकड़ते थे और अंडमान निकोबार के किसी जंगल और एकांत वाले द्वीप में जाकर छोड़ देते थे। तो वह उस पूरे द्वीप में अकेला रहता था, भोजन पानी की व्यवस्था नहीं होने के कारण कुछ दिन सरवाइव करके वहीं मर जाता था। किंतु अब इस तरह का कोई भी सज़ा देने का निषेध किया गया है आर्टिकल 21 के तहत। अर्थात किसी व्यक्ति को कारावास में भी बंद किया जा रहा है तो उसे एकांत में नहीं रखा जा सकता, कुछ विशेष परिस्थितियों को छोड़कर।
फिर इसके बाद जो अगला हमारा अधिकार है वह है बंधुआ मजदूरी के विरुद्ध अधिकार। हमारे छत्तीसगढ़ में भी बंधुआ मजदूरी की एक समस्या चल रही है। यहाँ से जो मजदूर हैं आदिवासी आदि क्षेत्रों से लेकर के अन्य राज्यों में लेकर जा लेकर जाते हैं, वहाँ पर उन्हें बंधुआ मजदूरी कराई जाती है। तो यह भी एक अपराध है और इस तरह का यदि कोई व्यक्ति बंधुआ मजदूरी किसी से करवा रहा है तो उसके खिलाफ केस दर्ज किया जा सकता है। फिर अगला बच्चों, राज्य के बाहर ना करने का अधिकार। जो अंग्रेजों का शासन था तो कोई व्यक्ति राजद्रोह करता था तो उसे उस स्थान से, उस राज्य से ही बाहर कर दिया जाता था। ये भी एक सजा थी, लेकिन अब ऐसा भी नहीं किया जा सकता। फिर शोर प्रदूषण से मुक्ति का अधिकार, यह भी एक इम्पोर्टेंट अधिकार है। जब आप लोग की परीक्षा चल रही होती है तो यदि कोई आस पड़ोस में डीजे साउंड या फिर किसी उत्सव के कारण शोर मच रहा है तो आप इसके खिलाफ भी कंप्लेन कर सकते हैं कि बाहर बहुत अधिक शोर हो रहा है, अतः उस कोलाहल या शोर को कम किया जाए। फिर अगला जो है सार्वजनिक फांसी के विरुद्ध अधिकार। तो बच्चों, पहले के ज़माने में अपराधी को सार्वजनिक तौर पर खुले में किसी चौक में, जैसे कि आपके राज्य में शहीद वीर नारायण जी को जयस्तंभ चौक में फांसी दिया गया था, यह आप सभी को विदित है। तो इस प्रकार की सार्वजनिक फांसी के विरुद्ध भी हमें अधिकार है। अब ऐसा कोई कृत्य शासन द्वारा नहीं किया जाता। फिर अगला जो अधिकार है इसी में हिरासत में शोषण के विरुद्ध अधिकार। बच्चों, पुलिस द्वारा या किसी कैदी का बहुत अधिक शोषण किया जाता है, बहुत अधिक मार पीट कर आ, उसे मजबूर किया जाता है अपने अपराध को स्वीकार करने के लिए, तो यह भी एक मानव अधिकार का हनन था और जीने के जीने का अधिकार का भी हनन है। इस कारण उनकी मृत्यु भी हो सकती थी। तो शोषण के विरुद्ध भी अधिकार प्रदान किया गया है। फिर अगला जो हमारा तत्व है वह है कैदी के जीवन के लिए आवश्यकताओं का अधिकार। यदि किसी अपराधी या किसी कैदी को जेल में बंद किया गया है तो कम से कम जीवन जीने के लिए भोजन, पानी आदि की व्यवस्था करने का अधिकार इस आर्टिकल के तहत दिया गया है। तो बच्चों, आर्टिकल 21 आशा करती हूँ आपको समझ आ गया होगा। अब हम अगले आर्टिकल 22 की तरफ चलते हैं। आर्टिकल 22 क्या कहता है? अनुच्छेद 22 यह कहता है कि कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण प्रदान करता है।
अगर किसी व्यक्ति को मनमाने ढंग से हिरासत में लिया गया है तो उसे तीन प्रकार की स्वतंत्रता प्रदान की गई है। कौन-कौन सी? पहला, हिरासत में लेने का कारण बताना होगा उसे। दूसरा, 24 घंटे के अंदर आने जाने का समय छोड़कर दंडाधिकारी के सामने पेश किया जाएगा। और जो तीसरा है वह कहता है कि उसे अपने पसंद के वकील से सलाह लेने का अधिकार होगा। तो बच्चों, एक 1919 में एक कानून आया था अंग्रेजों के समय, रोलेट एक्ट। तो रोलेट एक्ट में क्या कहा गया था कि बिना वकील बिना दलील किसी भी व्यक्ति को शक के आधार पे अंदर किया जा सकता है। तो अगर ऐसा किया जाता तो अंग्रेजों के कानून और हमारे कानून में कोई अंतर नहीं रह जाता। इसीलिए इस आर्टिकल 22 के तहत यह कहा गया है कि किसी भी व्यक्ति को बिना सूचना के एक तो गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, दूसरा यदि उसे गिरफ्तार कर भी लिया गया है तो 24 घंटे के अंदर उसे न्यायालय में पेश करना है, और तीसरा उसे अपने मनपसंद का वकील रखने की भी छूट दी गई है। तो बच्चों, आर्टिकल 22 समझ आया? ठीक। तो इसी आर्टिकल 22 में कुछ स्पेशल केस के लिए निवारक निरोध कानून भी बनाया गया है। ये निवारक निरोध कानून क्या होता है, चलिए देखते हैं। जो निवारक निरोध कानून है इसके अंतर्गत किसी व्यक्ति को अपराध करने के पूर्व ही गिरफ्तार किया जाता है। इससे पहले मैंने आपको बताया कि किसी व्यक्ति को गिरफ्तार किया जाता है, उसे सूचना दिया जाता है, लेकिन निवारक निरोध कानून में आ, ऐसा कुछ कंडीशन में किया जा सकता है कि बिना सूचना के ही उसे गिरफ्तार कर लिया जाए और न्यायालय में भी 24 घंटे के बजाय तीन महीने तक पेशगी की छूट रहती है। यह उस कंडीशन में होता है जब कोई आतंकवादी घटना या देश की सुरक्षा से संबंधित कोई केस हो। तो जो निवारक निरोध कानून है, जैसा कि मैंने बताया कि यह अपराध होने से पहले ही उसे गिरफ्तार किया गया है ताकि कोई अपराध हो ही ना सके, शक के आधार पे उसे गिरफ्तार किया जा सकता है और यह ठीक वह रोलेट एक्ट की तरह ही है। लेकिन साधारण केस में इस प्रकार का आ, कोई कृत्य हमारे संविधान के द्वारा लिखित नहीं है। तो बच्चों, जो निवारक निरोध कानून है वह कहता है कि अपराध होने से रोकना इसका उद्देश्य है। वह क्या कहता है बच्चों कि अपराध होने से पहले ही इसे रोक दिया जाए और तीन महीने तक अभिरक्षा में यह निरुद्ध या नज़रबंद किया जा सकता है। और इसके साथ साथ निवारक निरोध से संबंधित कानून जो है आतंकवादी घटनाओं को रोकने के लिए बनाए जाते हैं। और जो टाडा और पोटा, ये कुछ आ, कानून हैं जो अब हटा दिए गए हैं, इसी से संबंधित शब्द है। ये प्रश्न कभी-कभी आता है कि पोटा या टाडा कानून क्या है, तो यह निवारक निरोध कानून अर्थात आतंकवादी घटनाओं से निपटने के लिए कुछ कानून बनाए गए थे जिसके तहत किसी व्यक्ति को नज़रबंद कर लिया जाता था या शक के आधार पे गिरफ्तार कर लिया जाता था। तो बच्चों आर्टिकल 22 आपको समझ आया। तो यह जो आर्टिकल 22 है 19, 20, 21 और 22, हमने जो चार प्रकार के आर्टिकल्स पढ़े थे ये सभी स्वतंत्रता से संबंधित थे। अब हमारा अगला जो आर्टिकल 23 आ रहा है यह शोषण के विरुद्ध अधिकार प्रदान करता है। चलिए देखते हैं क्या है शोषण के विरुद्ध अधिकार। तो जो तीसरा जो हमारा अधिकार है, मूल अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, वह अनुच्छेद ट्वेंटी थ्री और ट्वेंटी फोर में लिखा हुआ है। तो ट्वेंटी थ्री क्या है? मानव के दुर्व्यापार और बलात् श्रम का प्रतिषेध करता है यह। बच्चों, क्योंकि नाम से ही स्पष्ट हो रहा है कि शोषण के विरुद्ध अधिकार है, तो यह जो 23 है कहता है कि मानव के दुर्व्यापार मीन्स खरीदी बिक्री, जो मैंने आपको पाठ की शुरुआत की थी तब दास प्रथा के बारे में बताया था, तो वहाँ पर मानवों की तस्करी होती थी, उनकी खरीदी बिक्री होती थी, उनका व्यापार होता था। तो इस व्यापार को रोकने का कानून बनाया गया है आर्टिकल 23 के तहत, और इसके साथ साथ उसमें कहा गया है कि बलात् श्रम का यह प्रतिषेध करता है। अब यह बलात् श्रम क्या है? फोर्सफुली किसी किसी भी व्यक्ति से आप किसी भी प्रकार का काम नहीं करवा सकते। तो आर्टिकल 23 आपको समझ आया बच्चों। चलिए हम अगले आर्टिकल पे चलते हैं, आर्टिकल 24, यह भी शोषण के विरुद्ध ही अधिकार प्रदान करता है। क्या है आर्टिकल 24? आर्टिकल 23 के तहत अभी मैंने आपको बताया कि इसके द्वारा किसी व्यक्ति की खरीदी, बिक्री, बेगारी तथा इसी प्रकार का अन्य जबरदस्ती लिया गया श्रम निषिद्ध ठहराया गया है, जिसका उल्लंघन विधि के अनुसार दंडनीय अपराध है। लेकिन इसमें भी एक एक्सेप्शनल केस है कि यदि जरूरत पड़ने पर राष्ट्रीय सेवा करने के लिए किसी व्यक्ति को बाध्य किया जा सकता है। वैसे तो संविधान शोषण के विरुद्ध अधिकार प्रदान करता है, किंतु कोई आपातकालीन स्थिति आने पर, जैसे कि अभी कोरोना पेंडेमिक चल रहा था, तो ऐसी स्थिति थी कि डॉक्टरों को कुछ एक्स्ट्रा टाइम भी दे करके मरीजों के लिए सेवा प्रदान करना पड़ता था। तो कुछ इस प्रकार की स्थिति, बाढ़ हो, भूकंप हो या प्राकृतिक आपदाएं हो, कुछ ऐसी स्थिति में हम बलपूर्वक राष्ट्रीय सेवा करने के लिए किसी व्यक्ति को बाध्य कर सकते हैं। फिर इसके बाद अगला आर्टिकल चलिए पढ़ते हैं। अगला आर्टिकल अनुच्छेद 24 जो है, आर्टिकल 24 यह कहता है बालकों के नियोजन का प्रतिषेध। तो आर्टिकल 24 क्या है? बालकों के नियोजन का प्रतिषेध। प्रतिषेध शब्द का अर्थ होता है रोक या मनाही। तो बच्चों, शोषण के विरुद्ध अधिकार में ही पहला जो 23 था वह बड़े व्यक्तियों के लिए था और जो यह 24 है यह बच्चों के नियोजन नियोजन का मीन होता है किसी भी प्रकार के कार्य में संलग्न करना या रोजगार में संलग्न करना। तो बच्चों, जो चौदह वर्ष से कम आयु के किसी भी बच्चे को किसी कारखाने, खदान या किसी अन्य जोखिम भरे काम में नियुक्त नहीं किया जा सकता, यह कहता है 24। और इसी आर्टिकल 24 के आ, की सहायता से ही आज बच्चे जो हैं किसी होटलों या फिर अन्य किसी जगह कार्य करते नहीं दिखते हैं, वरना छोटे-छोटे बच्चों को थोड़े-थोड़े पैसे के लिए काम में लगा लिया जाता था। अब हम अपने अगले मौलिक अधिकार अर्थात चौथे मौलिक अधिकार की तरफ चलते हैं, जो है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। आपने छह मौलिक अधिकार पढ़ा है, तो ये हमारा चौथा मौलिक अधिकार है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। क्या है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार? तो सबसे पहले यह कि यह जो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है यह आर्टिकल 25 से लेकर 28 तक लिखित है। एक एक कर देखते हैं। तो आर्टिकल जो 25 है वह कहता है अंतःकरण और धर्म के अबाध रूप से मानने, आचरण करने, उसकी प्रचार करने की स्वतंत्रता प्रदान करता है। क्या कहता है आर्टिकल 25? अंतःकरण की और धर्म के अबाध रूप से मानने, आचरण और प्रचार करने की स्वतंत्रता। मीन्स कोई भी व्यक्ति अपने अंतःकरण से किसी भी धर्म को मान सकता है और उसका प्रचार प्रसार कर सकता है। तो बच्चों, यह हो गया हमारा आर्टिकल 25। अब हम आर्टिकल 26 पे आते हैं। यह धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता प्रदान करता है। आर्टिकल 26 हेडिंग देख लीजिए बच्चों, धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता। यह कहता है कि व्यक्ति को अपने धर्म के लिए संस्थाओं की स्थापना या पोषण करने, विधि सम्मत संपत्ति अर्जन तथा स्वामित्व व प्रशासन का अधिकार है। तो जो धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता के तहत व्यक्ति जो है, जो किसी धर्म का है, किसी कोई हिंदू होगा, कोई मुस्लिम होगा, तो वह मंदिर मस्जिद का भी निर्माण कर सकता है, उसका प्रबंध और उसका प्रशासन भी वह स्वयं कर सकता है। यह अधिकार हमें आर्टिकल 26 के तहत मिला है। फिर इसके बाद जो आर्टिकल 27 है वह भी धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है और वह क्या कहता है कि राज्य किसी भी व्यक्ति को ऐसे कर देने के लिए बाध्य नहीं कर सकता जिसकी आय किसी विशेष धर्म अथवा धार्मिक संप्रदाय की उन्नति या पोषण में व्यय करने के लिए विशेष रूप से निश्चित कर दी गई है। तो जो हम पढ़ते हैं या सुनते हैं कि किसी ट्रस्ट से जो कि धार्मिक कार्य में संलग्न है, किसी मंदिर से कर नहीं लिया जाता, टैक्स नहीं लिया जाता है, तो यह जो आर्टिकल 27 है यही कहता है टैक्स में छूट देता है। धार्मिक संस्थाओं को होने वाली जो आय होती है उसमें यह टैक्स में छूट प्रदान करता है आर्टिकल 27। फिर अब जो आर्टिकल 27 है इसके बाद हम आते हैं आर्टिकल 28 पर। तो बच्चों आर्टिकल 28 क्या कहता है? राज्य विधि द्वारा पूर्णतः पोषित किसी शिक्षा संस्था में कोई धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी। ऐसे शिक्षण संस्थान अपने विद्यार्थियों को किसी धार्मिक अनुष्ठान में भाग लेने या किसी धर्मोपदेश को बलात् सुनने के लिए बाध्य नहीं कर सकते। यह कहता है कि राज्य के निधि से पोषित, अर्थात कोई राज्य सरकार, केंद्र सरकार का कोई स्कूल है या कोई संस्था है तो वहाँ पे जबरदस्ती धर्म की शिक्षा प्रदान नहीं की जाएगी। इसके साथ साथ यहाँ अध्ययनरत विद्यार्थियों को किसी भी प्रकार के धार्मिक अनुष्ठान में भाग लेने के लिए मजबूर नहीं किया जाएगा। तो बच्चों, हमारा जो भारत देश है एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है। यहाँ सभी धर्म के लोगों को अपने धर्म को मानने, प्रचार प्रसार करने का अधिकार है, किंतु राज्य द्वारा पोषित किसी भी संस्था में धार्मिक प्रचार प्रसार का अधिकार नहीं है किसी भी, क्योंकि उस संस्था में सभी धर्मों के लोग पढ़ने आते हैं, शिक्षा ग्रहण करने आते हैं, तो किसी विशेष धर्म का वह प्रचार प्रसार नहीं कर सकता और ना ही आ, उनके इच्छा के विरुद्ध कोई धर्मोपदेश दिया जा सकता है। तो यह हमारा हुआ धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। अब हम अपने अगले अधिकार पे आते हैं जो है मौलिक अधिकार का पांचवा भाग, संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकार, कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स। तो बच्चों, जो संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार है यह आर्टिकल 29 एंड आर्टिकल 30 में वर्णित है। चलिए देखते हैं आर्टिकल 29 क्या कहता है। तो जो आर्टिकल 29 है वह अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण प्रदान करता है।
अब यहाँ शब्द आ रहा है अल्पसंख्यक, जिसे हम माइनॉरिटीज भी कहते हैं। जो अल्पसंख्यक का अर्थ है कि इस भारत देश में विभिन्न धर्म के लोग रहते हैं और कुछ धर्म के लोगों की संख्या अधिक है और कुछ धर्म के लोगों की संख्या कम है। धर्म के अलावा भाषा के आधार पे भी अल्पसंख्यक घोषित किया जाता है। तो यह जो आ, हमारा आर्टिकल 29 जो है, इन अल्पसंख्यकों को कुछ विशेष अधिकार प्रदान करता है। इसमें लिखा गया है कि कोई भी अल्पसंख्यक वर्ग अपनी भाषा, लिपि और संस्कृति को सुरक्षित रख सकता है और केवल भाषा, जाति, धर्म और संस्कृति के आधार पर उसे किसी भी सरकारी शैक्षिक संस्था में प्रवेश से नहीं रोका जाएगा। मीन्स किसी भी शैक्षणिक संस्था में किसी के धर्म को देखकर या उसकी माइनॉरिटीज़ को देखकर रोका नहीं जाएगा, उसके साथ किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा। फिर जो हमारा अगला आर्टिकल थर्टी है, वह क्या कहता है? शिक्षा संस्थाओं की स्थापना और प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार है। वह उन अल्पसंख्यक वर्गों को यह अधिकार प्रदान करता है कि वह शिक्षा संस्थाओं की स्थापना कर सकता है और उसका वह स्वयं प्रशासन भी कर सकता है। जैसे हमने अभी मदरसों का नाम सुना है, तो क्योंकि राज्य के शासन जो है अपने द्वारा संचालित किसी भी स्कूल पे कोई धार्मिक शिक्षा प्रदान नहीं करती, लेकिन अपने धर्म के प्रचार प्रसार करने के लिए उन व्यक्ति विशेष या धर्म विशेष के लोगों को यह अधिकार प्रदान करती है कि वह अपने धार्मिक संस्थाओं को खोल सके और अपने धार्मिक जो शिक्षाएँ हैं अपने धर्म के लोगों को प्रदान कर सके। तो जो आर्टिकल थर्टी है वह कहता है कि कोई भी अल्पसंख्यक वर्ग अपनी पसंद का शैक्षणिक संस्था चला सकता है और इसके साथ साथ सरकार जो है उसे अनुदान देने में भी किसी तरह का कोई भेदभाव नहीं करेगी। अर्थात वह जितना अनुदान मुस्लिम वर्ग को देना है उतना ही ईसाई को भी देगी। वह हिंदू, ईसाई या मुस्लिम किसी भी वर्ग के प्रति कोई भेदभाव नहीं करेगी। ठीक है बच्चों, तो यह जो हमारा संस्कृति और शिक्षा संबंधी स्वतंत्रता का जो अधिकार था यह कंप्लीट हुआ। अब इसके बाद हम अपने छठवें मौलिक अधिकार जो कि बहुत इम्पोर्टेंट है उस पर आते हैं। जो हमारा छठवां मौलिक अधिकार है वह है संवैधानिक उपचारों का अधिकार।
यह जो अधिकार है, अब तक हमने जो भी अधिकार पढ़ा उन सभी अधिकारों का रक्षक है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने इसे संविधान की आत्मा कहा है, क्योंकि इसके बगैर इससे पहले वर्णित कोई भी अधिकार सही ढंग से नहीं चल सकते। तो बच्चों चलिए देखते हैं आर्टिकल 32 क्या कहता है। जो आर्टिकल 32 है, इसके अंतर्गत मौलिक अधिकारों को प्रवर्तित कराने के लिए समुचित कार्रवाइयों द्वारा उच्चतम न्यायालय में आवेदन करने का अधिकार प्रदान किया गया है। साथ ही इस संदर्भ में सर्वोच्च न्यायालय को पांच तरह के रिट निकालने की शक्ति प्रदान की गई है। और वो पांच प्रकार के जो रिट हैं, आप देखिए क्या-क्या है। पहला है बंदी प्रत्यक्षीकरण, दूसरा है परमादेश, तीसरा है प्रतिषेध लेख, चौथा उत्प्रेषण और पांचवा अधिकार परीक्षा लेख। तो बच्चों, जो ये आर्टिकल 32 है, अगर किसी कारण से किसी व्यक्ति के मौलिक अधिकार का हनन हो रहा है तो यह अधिकार प्रदान करता है उस व्यक्ति को सीधे सर्वोच्च अथवा उच्च न्यायालय में आवेदन करने का। और इन जो मौलिक अधिकारों की जो रक्षक है वह सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट है। और अगर मौलिक अधिकार का हनन होता है तो कोई भी व्यक्ति इनकी शरण ले सकता है। और जो मैंने अभी पांच प्रकार के रिट बताए, कौन-कौन से? बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध लेख, उत्प्रेषण तथा अधिकार परीक्षा लेख, इनके माध्यम से हम न्याय प्राप्त कर सकते हैं। चलिए एक एक कर देखते हैं कि क्या होता है बंदी प्रत्यक्षीकरण, क्या होता है परमादेश। तो बच्चों, बंदी प्रत्यक्षीकरण, अब बंदी प्रत्यक्षीकरण को हम हेबियस कार्पस भी कहते हैं इंग्लिश में। और जो बंदी प्रत्यक्षीकरण है, जैसा कि नाम से स्पष्ट है, बंदी मीन्स कोई अपराधी होगा या फिर जिसे गिरफ्तार किया गया है वह कोई व्यक्ति होगा, और प्रत्यक्षीकरण प्रत्यक्ष लाना, सामने लेकर आना। तो बच्चों, जो बंदी प्रत्यक्षीकरण है वह उस व्यक्ति की प्रार्थना पर जारी किया जाता है जो यह समझता है कि उसे अवैध रूप से बंदी बनाया गया है। इसके द्वारा न्यायालय बंदीकरण करने वाले अधिकारी को आदेश देता है कि वह बंदी बनाए गए व्यक्ति को निश्चित स्थान और निश्चित समय के अंदर उपस्थित करे तथा न्यायालय बंदी बनाए जाने के कारणों पर विचार भी करेगा। तो गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को सशरीर उपस्थित कराने का यह रिट है बंदी, बंदी प्रत्यक्षीकरण।
इसके बाद जो अगला रिट है वह है परमादेश। इसे मेंडामस भी कहा जाता है। जो परमादेश है, आ, आ, नाम से स्पष्ट है, परम आदेश लिखा हुआ है। यह एक प्रकार का आदेश है जो न्यायालय द्वारा प्रदान किया जाता है। वह क्या कहता है, देखिए, जो परमादेश है का लेख उस समय जारी किया जाता है जब कोई पदाधिकारी अपने सार्वजनिक कर्तव्य का निर्वाह नहीं करता है। इस प्रकार के आज्ञा पत्र के आधार पर पदाधिकारी को उसके कर्तव्य का पालन करने का आदेश जारी किया जाता है। तो कोई अधिकारी यदि ठीक से अपने कार्य को नहीं कर रहा है तब न्यायालय उसे आदेश देता है कि अपने कर्तव्य का निर्वाह तुम ठीक से करो, और उसे मानना पड़ता है। और यदि वह नहीं मानता है तो फिर उसके खिलाफ दंडात्मक कार्यवाही की जा सकती है। तो जो अगला इसके बाद जो हमारा रिट है वह है प्रतिषेध लेख। प्रतिषेध लेख को प्रोहिबिशन, प्रोहिबिशन भी कहा जाता है। तो जो प्रतिषेध लेख है, नाम से स्पष्ट है, प्रतिषेध, प्रतिषेध करना मतलब मनाही या रोक लगाना। तो बच्चों यह क्या है, चलिए देखते हैं। प्रतिषेध लेख जो है यह एक आज्ञा पत्र होता है। कहाँ का? सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालय का। सर्वोच्च न्यायालय को सुप्रीम कोर्ट तथा उच्च न्यायालय को हम हाई कोर्ट कहते हैं। तो बच्चों जो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट है एक आज्ञा पत्र जारी करती है, किसे? अपने से निम्न न्यायालयों को, क्योंकि जो हमारा न्यायालय तंत्र है वह जिला सत्र न्यायालय, फिर हाई कोर्ट, फिर सुप्रीम कोर्ट, ऐसे छोट निम्न से उच्च स्तर की ओर चलता है। और हमारे देश का सबसे जो सर्वोच्च न्यायालय है वह सुप्रीम कोर्ट ही है। तो सुप्रीम कोर्ट अपने से अधीनस्थ न्यायालयों को एक आदेश जारी करती है। किस प्रकार का आदेश जारी करती है? तो यह आज्ञा पत्र सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालयों द्वारा निम्न न्यायालयों तथा अर्ध न्यायाधिकरणों को जारी करते हुए आदेश दिया जाता है कि इस मामले में अपने यहाँ कार्यवाही ना करें, क्योंकि यह मामला उनके अधिकार क्षेत्र से बाहर है। अर्थात सुप्रीम, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट किसी अन्य न्यायालय को मना करती है, रोक लगाती है कि इस प्रकरण का आप निराकरण ना करें, क्योंकि यह आपके अधिकार क्षेत्र से बाहर का है। फिर इसके बाद जो अगला रिट है वह है उत्प्रेषण। चौथा उत्प्रेषण। जो उत्प्रेषण है, उत्प्रेषण देखिए नाम से ही आप समझ सकते हैं, प्रेषण करना मतलब भेजना और उत्प्रेषण मतलब ऊपर की ओर भेजना। जो प्रतिषेध लेख था वह उच्च न्यायालय अपने अधीनस्थ न्यायालय को भेज रही थी, लेकिन यह जो उत्प्रेषण है अधीनस्थ न्यायालय से ऊपर की ओर आ रहा है। तो बच्चों इसके द्वारा अधीनस्थ न्यायालयों को यह निर्देश दिया जाता है कि वह अपने पास लंबित मुकदमों के न्याय निर्णयन को उसे वरिष्ठ न्यायालय में भेजे। तो जो सुप्रीम कोर्ट है उसे आदेश देती है कि जो उसके पास प्रकरण है तुम वहाँ से हमें अर्थात ऊपर के न्यायालय में भेजिए। इसके बाद जो अगला और पांचवा हमारा रिट है वह है अधिकार परीक्षा लेख। जो अधिकार परीक्षा लेख है, सभी के, सभी रिट के नाम के अनुसार ही हमें समझ बनानी है कि अधिकार परीक्षा क्या कहता है। जब कोई व्यक्ति ऐसे पदाधिकारी के रूप में कार्य करने लगता है जिसके रूप में कार्य करने का उसे कोई वैधानिक रूप से अधिकार नहीं है, तो न्यायालय अधिकार परीक्षा के आदेश के द्वारा उस व्यक्ति से पूछता है कि वह किस अधिकार से कार्य कर रहा है। तो बच्चों समझ आया, अधिकार परीक्षा मीन्स किस किस अधिकार से, नाम से ही स्पष्ट है, अधिकार परीक्षा किस अधिकार से तुम इस कार्य को कर रहे हो। कई बार अधिकार ना होते हुए भी जबरदस्ती कोई अधिकारी या कोई अन्य विभाग के लोग आ, किसी कार्य को करने लगते हैं, तब न्यायालय उसे यह प्रश्न करती है कि तुम यह किस अधिकार से कर रहे हो, और अगर उसका संतोषजनक उत्तर नहीं आता है तो वह उसे कार्य करने से रोक भी सकती है। तो इस प्रकार यह जो सर्वोच्च न्यायालय के पांच रिट हैं, इन रिट के माध्यम से हम अपने मौलिक अधिकारों की रक्षा कर सकते हैं। तो बच्चों हमारा जो मौलिक अधिकार है यहाँ से समाप्त होता है।